हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं बताने जा रहा हूँ golgi kay ke bare mein. Golgi kay ki paribhasha क्या होती है, उसके वर्णन क्या होते हैं और उनकी जो आकृति क्या होती है। तो उसकी जो परिभाषा है, वर्णन है, आकार है और आकृति जो होती है वो भिन्न भिन्न प्रकार की जो है पाई जाती है। तो सबसे पहले इसकी जो परिभाषा क्या होती है इसको मैं बताने वाला हूँ। तो इसकी जो परिभाषा है या इसका जो वर्णन है किस प्रकार से किया गया है। तो सबसे पहले इसकी जो परिभाषा है वे golgi kay ke bare mein जो है कैमिलो गोल्जी ने सर्वप्रथम जो है सन अठारह सौ अंठानवे में बताया था, जिसमें क्या थी कि कोशिका जो है, ये जो कोशिका है, कोशिका जो है वो कुछ विशेष प्रकार की जो है क्रिया, जैसे कि पॉलीसेकेराइड का जो संश्लेषण, प्रोटीन भंडारण, स्रावित होने वाले वेसिकल का जो है निर्माण करती है। अब इस निर्माण के लिए क्या करती है, कोशिका द्रव में कुछ जटिल रचना होती है जिसको ही क्या कहते हैं, golgi kay कहते हैं। यही जो होती है इस पॉलीसेकेराइड का संश्लेषण करती है। अब आती है इसकी जो संरचना होती है कैसे होती है, आकार और आकृति जो होती है वह कैसी होती है, भिन्न भिन्न इसलिए होती है क्योंकि यह क्रियात्मक अवस्था पर क्या करती है, निर्भर करती है। जैसे कि ये क्रिया क्रिया करके यानी कि कुछ कार्य करके ही क्या करती है, आकृति को जो है बड़ा या छोटा बनाने का जो है काम करती है। इस कारण यह क्या होती है, आकृति और आकार जो है भिन्न होती है। अब चलते हैं इसके जो है नेक्स्ट पार्ट में। अब इसके नेक्स्ट पार्ट में होता क्या है, तो सबसे पहले देखते हैं इसके संरचना क्या है। संरचना बताने से पहले मैं इसकी कुछ विशेष बातें बताना चाहता हूँ। जैसे कि जो golgi kay होती है, ये golgi kay क्या होती है, यूकैरियोटिक कोशिका में जो है पाए जाते हैं, यूकैरियोटिक जो है कोशिका में पाए जाते हैं। दूसरी जो बात है, जंतु कोशिका में क्या होते हैं, ये golgi kay कहलाते हैं, जबकि ये पादप कोशिका में जो है डिक्टियोसोम कहलाते हैं या बोला जाता है। इस प्रकार से जो है ये पादप कोशिका में डिक्टियोसोम कहलाते हैं। इनकी जो आकृति और आकार क्या होती है, नलिकाकार होती है और दूसरी शब्द में बोला जाए तो ये सेब के समान होती है। अब देखते हैं इसके जो है अगले रचना पर। अब आते हैं इसकी जो रचना होती है, इसको जो है दो भागों में जो है बांटा गया है। सबसे पहले आते हैं इसके जो सिर भाग है और दूसरा जो है ट्रांस, यानी कि शीश और ट्रांस भाग में इसको जो है बांटा गया है। शीश भाग में जो है क्या क्या पाए जाते हैं, जो वेसिकल होती है, ये वेसिकल क्या करते हैं। दूसरा जो बात है, इसमें जो सिस्टर्नी पाए जाते हैं, ल्यूमेन पाए जाते हैं और स्रावी पुटिका जिसको हम वैक्यूल्स भी बोलते हैं। अब आते हैं जो नए पुटिका का निर्माण जो है कैसा होता है, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले इसके जो है सिस्टर्नी के बारे में, ये सिस्टर्नी आखिर होता क्या है, ये क्या होते हैं, एक नलिकाकार जो है चपटे कोष होते हैं। एक नलिकाकार जो है चपटे कोष के रूप में पाए जाते हैं, जो कि क्या है, चार से जो है दस की संख्या में ये पाए जाते हैं। अब आते हैं ये क्या होते हैं, थोड़ा सा वक्रीय होते हैं, यानी कि वक्र के आकार का जो है पाए जाते हैं, जिस कारण ये क्या होते हैं, उत्तल और अवतल दोनों भाग से ये कार्य करते हैं। जो उत्तल भाग होता है यानी कि उभरा हुआ भाग, जिसको हम क्या बोलते हैं, जो उत्तल वाला भाग है, ये उत्तल वाला जो भाग है जिसको हम क्या बोलते हैं, फॉर्मिंग, फॉर्मिंग फेस बोलते हैं। जो उत्तल यानी कि जो उभरा यहाँ पे जो है उभरा हुआ जो भाग है इसको हम जो है फॉर्मिंग फेस बोला बोलते हैं। और जो दबा हुआ भाग है जिसको अवतल, अवतल जिसको हम क्या बोलते हैं, म्यूटरिंग फेस बोल देते हैं, जो फेस कहलाता है। इस प्रकार से जो है दोनों फेस होता है। अब इसमें क्या होती है कि ये दो झिल्ली का जो है बना होता है, पहली झिल्ली और जो है दूसरी झिल्ली का जो है बना होता है, जिसके बीच क्या होता है पाँच सौ बीस, ये क्या होता है पाँच सौ बीस जो ए डिग्री का जो है यहाँ पे गुहा बनाती है। अब देखते हैं इसमें कुछ golgi kay की कुछ जो है धानियाँ पाई जाती है, जिसको हम क्या बोलते हैं वैक्यूल्स। ये क्या करती है, वैक्यूल जो होती है इस सिस्टर्नी से जो है स्रावित होती है, जिसको स्रावी पुटिका बोलते हैं। ये स्रावी पुटिका जो होती है गोलाकार के रूप में पाई जाती है, जो कि यह उपांत पर होती है। ये क्या होती है, इस प्रकार का जो है बना जो सघन कणिकी पदार्थ होता है। इस प्रकार बना यह क्या होता है, सघन या कणिकी पदार्थ होता है, सघन होता है और कणिकीय होता है। अब आते हैं इसके जो है वेसिकल। वेसिकल क्या होती है, यहाँ पे जो है वेसिकल, ये वेसिकल क्या होती है, एक मशरूम के आकार की दिखाई देती है और इसका जो है उत्तल जो तल है वह फॉर्मिंग फेस से संबंधित रहता है, क्योंकि यह उभरा हुआ पाया जाता है, इस कारण से ये फॉर्मिंग फेस कहलाता है। ये क्या होती है, जुड़ जुड़ कर क्या होती है, ये आपस में जुड़ कर ये छिद्रनुमा आकृति बनाती है, छिद्रनुमा आकृति का जो है निर्माण करती है। अब इसके जो पार्ट है और इसके जो वर्णन है मैंने इस नोटबुक में तैयार की है और पीडीएफ भी बना दिए हैं। मेरे अगले जो वीडियो है जैसे कि कार्य, इस कार्य को मैंने अगले वीडियो में दे दिया है, जाकर इस वीडियो को देख सकते हैं। Thank you.